हेलो फ्रेंड, आज बनाएंगे बहुत ही क्रिस्पी एंड चटपटा कुरकुरा नाश्ता जो कि पाँच मिनट में ही बनकर झटपट से तैयार हो जाता है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट लगते हैं इसको बनाने में और इस recipe को ना हम ब्रेड से बनाने वाले हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। recipe पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक कर देना। इधर हमने चार ब्रेड लिए, आप वाइट ब्रेड या ब्राउन ब्रेड कोई से भी आप ले सकते हो। फ्रेश ब्रेड है तो वो भी ले सकते हो, अगर एक दिन के रखे हुए हैं तो वो भी ले सकते हो। उसके बाद मिक्सर जार लेंगे। मिक्सर जार में ब्रेड को इस तरीके से हमें तोड़ तोड़ के डाल देना है। चारों ब्रेड को इसी तरीके से तोड़ तोड़ के हम डाल देंगे इसमें। इधर हमने ब्रेड सारे डाल दिए। उसके बाद इसके ऊपर हमें ढक्कन लगा के इसको दरदरा सा हमें ब्रेड क्रम्स बना के पीस लेना है। ब्रेड क्रम्स बना के हमने रेडी कर लिया। आप देख सकते हो इस तरीके से आपको रेडी कर लेना है। इसको रख देंगे साइड में। उसके बाद हम लेंगे लौकी। लौ लौकी को अच्छे से धुल के क्लीन कर लिया था, अच्छे से पोंछ लिया था। उसके बाद ऊपर से इसको कट करके निकाल देंगे। लौकी थोड़ी सी लेनी है, ज़्यादा लौकी नहीं लेनी। जैसे आपको जितने से नाश्ता बनाना है उतनी ही लौकी लेनी है। उसके बाद लौकी को इस तरीके से हमें छील लेना है। लौकी ना ढाई से ग्राम होगी, आप देख सकते हो इस तरीके से लौकी को छील लेना है। उसके बाद मीडियम वाला ग्रेटर लेना है, लौकी को धुल लेना है। उसके बाद ही ग्रेट करेंगे और लौकी को इस तरीके से हमें ग्रेट कर लेना है। जो मीडियम वाला ग्रेटर होता है उससे ही ग्रेट करोगे तो नाश्ता बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनेगा। उसके बाद बाउल में लौकी को डाल देंगे। उसके बाद तीन चम्मच भरकर इसमें हमें चावल का आटा डाल देना है। इससे नाश्ता ना बहुत ही क्रिस्पी बनने वाला है। उसके बाद दो से तीन ग्रीन चिली डालेंगे बारीक कटी हुई तीखे के लिए। उसके बाद एक इंच अदरक ग्रेट की हुई डालेंगे। इससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है अदरक से। फ्रेश हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा हुआ खूब सारा। उसके बाद डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स, इसमें थोड़ी सी तीखा आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपने हिसाब से। उसके बाद काली मिर्च का पाउडर डालेंगे एक चौथाई चम्मच ब्लैक पेपर। उसके बाद हमें डाल देना है जीरे का पाउडर, भुने हुए जीरे का पाउडर एक चौथाई चम्मच इसमें डाल देंगे। उसके बाद डालेंगे इसमें गरम मसाला पाउडर थोड़ा सा, टेस्ट अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। थोड़ी सी इसमें हल्दी डालेंगे कलर के लिए, इससे ना बहुत ही अच्छी रंगत आती है नाश्ते में। उसके बाद हमें चम्मच की सहायता से इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। मसाले मसाले आप कम ज़्यादा कर सकते हो, बहुत ही छोटी सी चम्मच से मसाले डालें, ज़्यादा मसाले भी नहीं पड़ते हैं इसमें। और इसको अच्छे से हमें इस तरीके से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद जो हमने ब्रेड पीस के रखे थे इनको इसमें डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एकदम से नहीं डालेंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। जैसे लौकी के हिसाब से आपको ब्रेड क्रम्स लगने वाले हैं, अगर ज़्यादा आपको ढीला सा लग रहा है जैसे, तो आप थोड़ा सा ब्रेड और भी पीस के इसमें डाल सकते हो। जैसे हमें आटे की तरह डो ऐसा लगा के इसका रेडी करना है, ना ज़्यादा एकदम हार्ड होना चाहिए ना ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। आप देख सकते हो इस तरीके से आपको रख लेना है।
उसके बाद हाथ को अच्छे से क्लीन कर लेना है और इसमें लगा लेना है हाथों में थोड़ा सा ऑयल। उसके बाद हमें थोड़ा सा पेस्ट लेना है और इसको हमें बॉल जैसी इसको राउंड शेप में बनाना है। उसके बाद थोड़ा सा दबा देंगे और टिक्की की शेप में इसको बना लेना है। सारे नाश्ते को इसी तरीके से हमने बनाकर रेडी कर लिया है, आप देख सकते हो। उसके बाद पैन लेंगे और पैन में दो चम्मच भरकर ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म कर लेना है। थोड़ा सा पैन को ना हमें ग्रीस कर देना है इस तरीके से। ज़्यादा ऑयल इसमें बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है। एक एक करके इसमें नाश्ता डाल देंगे। जितना स्पेस होगा हमें पैन में उतना एक साथ उसमें डाल देंगे। गैस को कर देंगे मीडियम फ्लेम पे और इसे अच्छे से सिकने देना है। उसके बाद इनको हमें पलट देना है। सारे नाश्ते को इसी तरीके से पलट देंगे। बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है नाश्ते में और दूसरी तरफ भी सेम इसी तरीके से कलर आने तक हमें सेक लेना है। मीडियम फ्लेम पे सेकोगे तो अंदर तक अच्छे से नाश्ता सिक पाएगा। दोनों तरफ अच्छे से उलट पलट करके नाश्ते को सेक कर हमने रेडी कर लिया है। आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है और अभी इसको हमें निकाल लेना है नाश्ते को। बहुत ही प्यारा कलर आ गया है। लौकी से आप नाश्ता बनाओगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। सारे नाश्ते को इसी तरीके से हम सेक कर रेडी कर लेंगे। इधर हमने सारा नाश्ता बनाकर रेडी कर लिया है। आप देख सकते हो बहुत ही झटपट से और बहुत ही कम टाइम में बहुत बच्चे और बड़ों को बहुत ज़्यादा ये नाश्ता पसंद आने वाला है। आप इसे सुबह की चाय के साथ या शाम की चाय के साथ किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। आपको ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको recipe पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली video में।